घर के मंदिर से जुड़े वास्तु के कुछ महत्वपूर नियम दिशा, मंदिर को उत्तर पूर्व दिशा में स्थापित करना चाहिए ये दिशा इशान कोन कहलाती है और इसे सबसे शुब माना जाता है यदि उत्तर पूर्व दिशा संभव ना हो तो पूर्व दिशा दूसरा उत्तम विकल्प है उत्तर पश्चिम दिशा में मंदिर स्थापित करना अशुब माना जाता है उचाए, मंदिर को जमीन से थोड़ा उपर रखना चाहिए देवी देवताओं की मूर्टिया या प्रतिमाय आपके सिर के स्तर से उची नहीं होनी चाहिए अन्य नियम, मंदिर का मुख पूर्व या उत्तर दिशा में होना चाहिए पूजा करते समय आपका मुख पूर्व या पश्चिम दिशा में होना चाहिए मंदिर हमेशा स्वच और शुधर रखे मंदिर में दीपक, अगरबत्ती, फूल और जल अवश्य रखे मंदिर में तुलसी का पोधा रखना भी शुब माना जाता है खंडित या तूटी हुई मूर्तियों को मंदिर में नहीं रखना चाहिए मंदिर में जूते चपल पहन कर नहीं जाना चाहिए मासाहारी भोजन मंदिर में नहीं लाना चाहिए स्त्रियों को मासिक धर्म के दोरान मंदिर में नहीं जाना चाहिए रविबार को मंदिर की साफ सफाई अवश्य करे कुछ अतिरिक टिप्स मंदिर का निर्मान लकडी, सन्मर्मर या इट से करवाना चाहिए मंदिर की दिवारों पर हलके रंग का प्रयोग करे मंदिर में धूप और हवा का आना जाना होना चाहिए मंदिर में शांत वातावरन बनाए रखे ध्यान दे, ये केवल कुछ बुनियादी वास्तुनियम है यदि आप अपने घर में मंदिर स्थापित करना चाहते हैं तो किसी अनुभवी वास्तुशास्त्री से सलाह लेना उचित होगा